यह जिन्दगी यह related to song था जो इसको explain करेंगा मेरी poetry को यह जिन्दगी हम लड़कियों से क्या चाहती है यह जिन्दगी हम लड़कियों से क्या चाहती है कभी उदासी तो कभी भरपूर गम दे जाती है मकसद नहीं है कुछ जीने का हमारा क्यों ऐसा सबक सिखाती है यह जिन्दगी हम लड़कियों से क्या चाहती है समाज में कुछ करने की चहा रख कर हर लड़की भीड में जाने से क्यों कतराती है क्यों नहीं मिलती उसे वो आजादी जो हर लड़के को दी जाती है क्या जीने का है बस लड़कों का अधिकार लड़कों की ही आखिर क्यों बली दी जाती है किसी गर दहेश से जलाई तो किसी गर इज़त की खातिर मार दी जाती है नियत आदमियों की बिगड़ती है तो लांचन और तोपर लगाई जाती है बहरे मेरे समाज ये दातेरी खाक मुझे भाती है हर कोम में और तोपर कोई ना कोई बंदिश लगाई जाती है दिक्कते हजार हो तो भी सहते जाना है हर गली नुकड चोराहे से सिर जुका कराना है ये नसीहत ये तालीम हम लड़कियों को हर घर में दी जाती है निसकर्द निकलता है इससे लड़कया कमजोर तो मरदों की हैवानियत और बढ़ जाती है ये जिन्दगी हम लड़कियों से क्या चाहती है अब जो वास्तविक्ता है वो क्या है ओरत की जो वास्तविक्ता है वो क्या कहती है धारा के मजधारा में अकेले ही बह जाने दो मुझे चलने दो मुझे बढ़ने दो जो किया नहीं किसी और ने अब ऐसा कुछ कर दालने दो दो मेरा तुम समान मुझे बस इतना सा अब काम करो अब लोक लाज और मरियादा को नारी के ना नाम करो इन बंदिश की अब जणी रोसे मुझको तो आज़ाद करो गया दोर वो गया जमाना वो नारी का ना तरिशकार करो ना बार बार अबला समझ कर नारी पर तुम वार करो, क्यों उठी थी जासी में तलवार, बस इतना सा तुम याद करो, जब क्रोध में आई थी मादुर्गा, चंड मुंड भी नाश करो, मुझे चलने दो, मुझे बढ़ने दो, अब जग में कुछ मदलाब करो, ना भीक में दो, ना दया करो, ना तरस करो, ना रहम करो, नारी नहीं है, पुर्सों से कम बस इतना सा अभिमान करो, थैंक यादू